sc\\st act में बदलाव के खिलाफ सड़कों पर उतरे दलित आंदोलन हिंसक हो उठे हैं। जगह-जगह से हिंसा की खबरें आ रही है। भारत बंद को कई राजनीतिक पार्टियों और कई संगठनों ने समर्थन भी दिया है। मांग है कि अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 में संशोधन को वापस लेकर एक्ट को पहले की तरह लागू किया जाए। दलित संगठनों के विरोध का सबसे अधिक असर पंजाब में देखने को मिला है, जिसकी वजह से राज्य के सभी शिक्षण संस्थान, सार्वजनिक परिवहन को बंद रखा गया। इस वजह से राज्य में होने वाले सीबीएसई बोर्ड के पेपर रद्द कर दिए गए। भारत बंद का असर कई राज्यों में देखने को मिल रहा है। बाजार बंद है तो प्रदर्शनकारियों ने रेल सेवा को सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। इतना ही नहीं, कहीं-कहीं पर प्रदर्शनकारी हिंसक हो गए हैं। वाहनों की तोड़फोड़ और आगजनी की घटनाएं सामने आ रही हैं। हिंसा की घटनाएं पंजाब, राजस्थान, झारखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश तक पहुंच चुकी है। कल शाम छह बजे तक मध्य प्रदेश में छह मौतें हो चुकी है, जबकि यूपी और राजस्थान में एक-एक मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश में मरने वालों की संख्या बढ़कर छह हो गई है। वहीं यूपी के मेरठ में भी एक व्यक्ति की जान इस हिंसा में चली गई। इस तरह सोमवार को भारत में हुई हिंसा में कुल नौ लोगों की मौत हुई है। कल शाम छह बजे तक मौत का आंकड़ा सात तक पहुंच चुका था। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मौतें पांच हुई है, जबकि यूपी और राजस्थान में भी एक-एक मौत हो चुकी है। भारत बंद के दौरान हुई हिंसा में मुजफ्फरनगर में एक व्यक्ति की मौत, तीन गंभीर रूप से घायल, पैंतीस से चालीस पुलिसकर्मी और तीस से पैंतीस प्रदर्शनकारी घायल। उत्तर प्रदेश में भारत बंद के दौरान हिंसा की घटनाओं में संलिप्तता के चलते चार जिलों में चार सौ अड़तालीस लोगों को हिरासत में लिया गया। भारत बंद के दौरान मेरठ में गोली लगने से एक आंदोलनकारी की मौत। भारत बंद के दौरान ग्वालियर में उन्नीस लोग घायल, जिनमें से दो की हालत गंभीर बनी हुई है। मंगलवार शाम छह बजे तक इंटरनेट सेवाओं को रोक लगा दी गई है। मध्य प्रदेश के मुरैना में एक व्यक्ति की मौत हो गई। इसके बाद मध्य प्रदेश में कर्फ्यू लगा दिया गया। एक लोकल चैनल के पत्रकार के भी घायल होने की खबर आई है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में प्रदर्शनकारियों ने कई वाहनों में आग लगाई। वहीं प्रदर्शनकारियों द्वारा फायरिंग करने का वीडियो भी सामने आया है। गुजरात के कच्छ में गांधीधाम में प्रदर्शनकारियों ने वाहन पर लगाई आग। इस दौरान महिला प्रदर्शनकारियों ने भी सड़क पर उतरकर नारेबाजी की। दलितों के प्रदर्शन को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट किया। राहुल ने कहा, दलितों को भारतीय समाज के सबसे निचले पायदान पर रखना आरएसएस और बीजेपी के डीएनए में है। जो इस सोच को चुनौती देता है उसे वे हिंसा से दबाते हैं। उन्होंने कहा कि हजारों दलित भाई बहन आज सड़कों पर उतरकर मोदी सरकार से अपने अधिकारों की रक्षा की मांग कर रहे हैं। हम उनको सलाम करते हैं। भारत बंद को लेकर हो रही हिंसा पर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोगों से अपील की है कि कानून व्यवस्था को न बिगाड़ें। उन्होंने कहा है कि अगर किसी को कोई दिक्कत है तो सरकार के संज्ञान में लाएं।
मेरठ में प्रदर्शनकारियों को खदेड़ने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया। मेरठ में प्रदर्शनकारी हिंसक हो गए थे और कारों में आग लगा दी थी, जबकि शांतिपूर्वक प्रदर्शन करने की बात कही गई थी प्रदर्शनकारियों के द्वारा। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि हमने सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दाखिल की है। मैं सभी राजनीतिक दलों और संगठनों से अपील करता हूं कि वह शांति बनाए रखें और किसी तरह की हिंसा न करें। कानून व्यवस्था की स्थिति बनाए रखने और जानमाल की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए राज्यों से ऐतिहासिक कदम उठाने को कहा गया है। दलित आंदोलन पर गृह मंत्रालय का निर्देश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा, गृह मंत्रालय स्थिति पर करीब से नजर रखे हुए है और राज्यों के लगातार संपर्क में है। केंद्रीय बल उपलब्ध कराए गए हैं, यह बात मंत्रालय प्रवक्ता के द्वारा कही गई है। इसी के साथ और भी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।